नमस्कार, मेरा नाम तनवीर आलम है। आप headlines Bihar देख रहे हैं। कुशेश्वर स्थान और तारापुर को लेकर के जो चुनाव के परिणाम है वो सामने आने लगे हैं और कुशेश्वर स्थान में राउंड वन जो है वो कंप्लीट हो चुका है और अपने स्क्रीन पर राउंड वन की वो तस्वीर देख रहे हैं। और राउंड वन में आखिर आर जे डी, जे डी यू, लोक जनशक्ति पार्टी और कांग्रेस के बीच कौन आगे है वो हम आपको दिखा रहे हैं। अपने स्क्रीन पर आप देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की कैंडिडेट अंजू देवी जो हैं उन्हें पांच सौ अंठावन वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं राउंड वन में। अतिरेक कुमार कांग्रेस के प्रत्याशी, उन्हें दो सौ उनचालीस वोट जो है वो मिले हैं। और अमन भूषण हजारी जो जनता दल यूनाइटेड के कैंडिडेट है उन्हें कुल मिलाकर इक्कीस सौ बारह वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं। और आर जे डी के कैंडिडेट, राष्ट्रीय जनता दल के कैंडिडेट को पच्चीस सौ नौ वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं। जन अधिकार पार्टी लोकतांत्रिक के कैंडिडेट को तिहत्तर वोट प्राप्त हुए हैं। समता पार्टी से सचिदानंद पासवान को एक सौ उनचालीस और जयबेश कुमार हजारी को एक सौ सतहत्तर वोट मिले हैं जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं। राम बहादुर आजाद भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है जिन्हें नवासी वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं। और नोटा की आप बात करें तो कुल मिलाकर नोटा में एक सौ बिरासी वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं। और आपको स्क्रीन पर हम लगातार दिखा रहे हैं, कुशेश्वर स्थान से ये तस्वीर आ रही है और कुशेश्वर स्थान में राउंड वन जो है वो कंप्लीट कर लिया गया है। और राउंड वन में आर जे डी राष्ट्रीय जनता दल जो है वो लीड कर रही है। कुल मिलाकर गणेश भारती को पच्चीस सौ नौ वोट जो है वो प्राप्त हुए हैं। दूसरे नंबर पर इक्कीस सौ बारह वोट के साथ जे डी यू के अमन भूषण हजारी हैं, तो वहीं तीसरे नंबर पर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की अंजू देवी और चौथे नंबर पर अतिरेक कुमार जो है वो दो सौ उनतालीस वोट के साथ टिके हुए हैं। और पांचवें नंबर पे बात करें तो जन अधिकार पार्टी लोकतांत्रिक और उसके बाद से जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं वो भी इस लिस्ट में शामिल हैं। और कुल मिलाकर एक सौ बिरासी वोट। और सबसे बड़ी खबर यह है कि आर जे डी कुशेश्वर स्थान से राउंड वन में लीड कर रही है। एक नंबर पोजीशन पर जो है वो आर जे डी के गणेश भारती हैं। कुल मिलाकर पच्चीस सौ नौ वोट जो है वो उन्हें प्राप्त हुए हैं। दूसरे नंबर पर इक्कीस सौ बारह वोट के साथ जनता दल यूनाइटेड के अमन भूषण हजारी, तीसरे नंबर पर रामविलास लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास यानी चिराग पासवान की कैंडिडेट अंजू देवी और वहीं चौथे नंबर पर अतिरेक कुमार इंडियन नेशनल कांग्रेस के चौथे नंबर पर बने हुए हैं। यानी कि कुशेश्वर स्थान में राउंड वन के रिजल्ट जो है वो सामने आ गई है और राउंड वन में आर जे डी की जीत हो गई है। राउंड टू में आखिर क्या कुछ निष्कर्ष आएगा, उन तमाम खबरों से हम आपको जोड़े रहेंगे।